NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम प्रोफेसर प्रभात पटनायक के साथ बात करेंगे हिंदुस्तान की इकोनॉमी पर, जहां पर एक क्राइसिस नज़र आ रही है। सिर्फ ऐसे लोगों को नहीं जो इकोनॉमी पढ़ाते हैं या पढ़ते हैं, पर ऐसे लोगों में भी जो उद्योगपति पति माने जाते हैं, वो भी अब कह रहे हैं कि हम एक आर्थिक संकट की ओर बढ़ रहे हैं और आंकड़े भी कुछ हद तक यही दर्शा रहा है। प्रभात, अगर आप देखें, पहली बार मुकेश अंबानी जैसे शख्स ने भी कहा कि हम इन्वेस्टमेंट प्लान जो हमारे हैं उसको हम रोक रहे हैं। दूसरे तरफ से भी जो संकेत आ रहे हैं, ऐसे लोगों से पहले जब भी इस तरह की बातें नहीं की कि इस वक्त हमारा एक आर्थिक संकट की ओर और एक रिसेशन की ओर हम गुजर रहे हैं और आंकड़े एम्प्लॉयमेंट हो, उत्पादन के हो, सभी काफ़ी ख़राब हैं। तो इस पर क्या लग रहा है, हम एक्चुअली एक आर्थिक संकट की ओर बढ़ रहे हैं और एक कौन सा संकट अभी हमारे ऊपर मंडरा रहा है?
जी हाँ, अभी तो हमारे देश में जो मंदी की तरफ बढ़ रहे हैं, मंदी तो आ ही गई है। अब आप देखिए हमारे यहाँ अभी फूड ग्रेन स्टॉक्स काफ़ी हैं, अनयूटिलाइज्ड कैपेसिटी इंडस्ट्री में प्रोडक्शन हो सकता है लेकिन प्लांट्स यूज़ नहीं नहीं हो रहा है।
उत्पादन का प्रबंध है पर उत्पादन नहीं हो रहा है।
आ, हमारे यहाँ लोग बेकार बैठे हुए हैं। हर तरफ से आप देखेंगे अभी जो कमी है, ये कमी डिमांड की कमी है। इसमें ऐसा नहीं कि हमारे पास साधन नहीं है, साधन हैं लेकिन है लेकिन बिल्कुल साधन पड़े हुए हैं लेकिन उनका व्यवहार नहीं हो रहा है।
उत्पादन करने के साधन है, खरीदार नहीं है।
तो अभी डिमांड की कमी है। इस टाइप का क्राइसिस हमारे देश में पहली बार इतने ज़ोर से दिखाई दे रहा है।
और ये पूंजीवाद का एक खास पहलू है जिस पे लग पहले बढ़ोतरी, इसके बाद इस तरह का संकट आता है।
जी हाँ, ऐसा है कि पूंजीवाद में हमेशा, पूंजीवाद में जब हम देखते हैं, जब पूंजीवाद में बूम होता है, जब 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 पूंजीवाद में बढ़ोतरी होती है, तभी भी ऐसा कभी नहीं होता कि साधन की कमी पड़ गई। हमेशा पूंजीवाद में डिमांड की कमी रहती है, लेकिन जब क्राइसिस होता है तो डिमांड की कमी बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो अभी हमारे देश में ऐसा ही हुआ है। आप देखिए, नियो लिबरल पॉलिसीज़ आने के बाद हमारे देश में पूंजीवाद के जो नियम हैं, जो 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 उनके लक्षण हैं, वो हमारे देश में उभर कर आए हैं। अब वो जो लक्षण है उनमें से ये लक्षण एक बहुत बड़ा है कि हमारे देश में भी डिमांड की कमी इस पीरियड में उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, आप देखिए हर साल फूड ग्रेन स्टॉक्स हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि कि आपके पास किसी चीज़ की सप्लाई साइड से कमी है।
लेकिन अब वो जो क्राइसिस है इसमें तो डिमांड की कमी हद से ज़्यादा है, तो इसीलिए अभी Unemployment 45 साल में इतना Unemployment नहीं हुआ, तो अभी जो सिचुएशन है ये बहुत ही बुरा है, बहुत संकट बहुत गंभीर है।
तो उसको ऑटोमोबाइल सेक्टर हो, चाहे आपका जो बड़े ट्रक्स वगैरह के सेक्टर हो, छोटे स्कूटर्स वगैरह के सेक्टर्स हो, सब जगह संकट है। रियल एस्टेट सेक्टर में संकट है और भी दूसरी इंडस्ट्रीज़ में संकट दिखने को मिल रहा है। और आपने जो कहा कि बहुत बड़े पैमाने पे बेरोज़गारी है, जो कि पिछले 45 साल के बाद ये नज़र आ रहा था। अब तक सरकार ने आंकड़ों के तरफ ध्यान दिया, आंकड़ों को कैसे बदलना है अर्थनीति को, तो अभी लगता है कि ये ये कोशिश जो असलियत है उसके सामने नाकाम हो रही है।
जी हाँ, बिल्कुल, क्योंकि वो सरकार, मुझे लगता है सरकार के पास कोई आइडिया नहीं है क्राइसिस क्यों हो रहा है, इसको हम कैसे इसके सम्मुखीन हो, कोई क्राइसिस के बारे में सरकार के पास कोई आइडिया नहीं है। पहली बात तो वो चेष्टा, वो कोशिश करते हैं कि भाई इसको छिपा लिया जाए, तो आंकड़ों को यूज़ करते हैं इसीलिए कि क्राइसिस को हम छिपा लें, और कोशिश करते हैं कि हम पूंजीपतियों को ज़रा कुछ टैक्स कंसेशंस दें, हम बाहर से पूंजीपतियों को कुछ सुविधा दें जैसे कि वो यहाँ आके इन्वेस्ट करें, हम इंटरेस्ट रेट कम करें जैसे कि इन्वेस्टमेंट कुछ बढ़ सकता है। लेकिन देखिए, इन्वेस्टमेंट तभी बढ़ता है जब उसके लिए कुछ डिमांड रहता है। आप अगर ऑटोमोबाइल में इन्वेस्टमेंट करेंगे इसीलिए कि ऑटोमोबाइल सेल्स बढ़ रहे हैं, अगर ऑटोमोबाइल सेल्स बढ़ नहीं रहे हैं तो आप क्यों इन्वेस्ट करेंगे? तो इसीलिए आप जितना भी इंटरेस्ट रेट कम करें, जितना भी टैक्स कंसेशंस दे, कोई इन्वेस्टमेंट आने वाला नहीं है और यहाँ भी होने वाला नहीं है। सरकार को चाहिए कि डिमांड को बढ़ाए और उसके लिए सरकार को अपनी तरफ से खर्चा बढ़ाना चाहिए। लोगों के हाथों में जो परचेजिंग पावर, क्रय शक्ति लोगों के हाथों में देना चाहिए, लेकिन सरकार ये सब कुछ नहीं कर रही है।
सरकार को तो कहना है कि जो वेल्थी है, जो पैसे वाले हैं, वही वेल्थ क्रिएट करते हैं, देश का धन वही बढ़ाते हैं। उनको नहीं लगता कि डिमांड कोई चीज़ है, जो मजदूर काम करता है वो एक्चुअली देश का धन बढ़ाता है, और अगर खरीदार नहीं होगा, पैसे वाले लोगों को डिमांड से इकोनॉमी नहीं चल सकती। आपको लगता है कि इनको ये सब जो बुनियादी बातें हैं इसकी भी समझ नहीं है?
इनका समझ कम है, इन, इन, इनका समझ कम है, इसमें इसमें कोई संदेह नहीं है।
ये जो पहले आंकड़ों के बारे में बातचीत कर रहे थे आप, तो इसमें हाल ही में उनका पूर्व जो इकोनॉमिक एडवाइसर थे अरविंद सुब्रमण्यम, उन्होंने एक बड़ा पे, पेपर लिखा है कह के कि ग्रोथ सात परसेंट के एवज में करीब साढ़े चार परसेंट ही था। तो आपको क्या लगता है कि ये एक्चुअली ग्रोथ फिगर्स को मसाज किया गया था चुनाव के पहले?
इसमें इसमें कोई संदेह नहीं है। ग्रोथ ये जो सात परसेंट, साढ़े सात परसेंट कह रहे हैं, ये फिगर ज़्यादा है। ये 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 फिगर वो बढ़ाकर कह रहे हैं। ये बात तो कई लोगों को मालूम था, कई लोग कह रहे थे। अरविंद सुब्रमण्यम ने उसको, उसके ऊपर एक पर्टिकुलर एक लगाया कि भाई वो ढाई परसेंट से बढ़ाकर कह रहे थे। इतना, इतनी बारीकी से किसी ने एस्टिमेट नहीं किया था जो उन्होंने किया है। ये साढ़े, देखिए आप एक बात देखिए, साढ़े चार परसेंट अगर ग्रोथ है, जो हम कहते हैं लिबरलाइजेशन से पहले, वो भी तो साढ़े तीन चार परसेंट ग्रोथ था। तो अगर लिबरलाइजेशन से पहले साढ़े तीन चार परसेंट ग्रोथ था और अभी साढ़े चार परसेंट ग्रोथ है, तो ये जो इतना बड़ा हंगामा हुआ, लिबरलाइजेशन हुआ, इससे देश को क्या फ़ायदा हुआ मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि इसी दर इसी के दरमियान आप देख रहे हैं कि वो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन बिल्कुल ख़राब हो गए हैं, तो और भी ख़राब हो गए हैं।
और भी खराब है।
तो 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 उस ज़माने में जो था, अगर आप इस ज़माने को में जो हो रहा है उसको कंपेयर करें तो ग्रोथ तो ज़्यादा बढ़ा नहीं है और इनकम डिस्ट्रीब्यूशन और भी ख़राब हो गया है।
जो ग्रोथ का फ़ायदा सिर्फ चंद लोगों के पास ही पहुंचा है और ज़्यादातर लोगों के पास पहुंचा नहीं है।
और अगर ग्रोथ भी उतना बढ़ा नहीं है तो अगर आप दोनों चीज़ों को एक साथ देखें तो ज़्यादातर लोगों के पास तो कुछ भी नहीं पहुंचा होगा, बल्कि उनकी कंडीशन और भी ख़राब हो गए होंगे।
आप और भी एक चीज़ पे बात पूछना चाहते हैं आपसे कि बाहरी आर्थिक स्थिति जो है उससे हिंदुस्तान को कुछ मदद मिल सकता है या कि बाहर की स्थिति इस वक्त ऐसा है कि इस पे हिंदुस्तान को नुकसान ही होगा और उस तरह का कोई संभावना नहीं है जहाँ पर हमारी चीज़ें बेचना या तो सर्विसेज बेचना संभव होगा?
जी नहीं, बिल्कुल। अभी तो सारी दुनिया में मंदी चल रही है, सारी दुनिया में क्राइसिस चल रही है, एक रिसेशन हो रहा है सारी दुनिया में, तो उसका असर हमारे ऊपर भी पड़ रहा है। तो हमारे यहाँ जो संकट है उसमें एक हिस्सा तो दुनिया से ही हमने इंपोर्ट किया है, उसके बाद हमारे यहाँ के जो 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 डिमांड घट रहे हैं वगैरह वो उसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो हमें दुनिया से तो कुछ मदद नहीं मिलेगी, बल्कि हम अगर दुनिया से, हमें एक ज़माना आएगा जब जब हमें दुनिया से अपने आप को अलग करना पड़ेगा और देश में हमें मार्केट बढ़ाना पड़ेगा, लोगों की तरफ ज़्यादा इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को लोगों की तरफ करके, उससे उनकी क्रय शक्ति बढ़ेगी और उससे डिमांड बढ़ेगा और उससे हम संकट से उभर कर आ सकते हैं।
नहीं तो हमारे दूसरे देशों का, ख़ास तौर से उन्नत देश जो है, डेवलप्ड कंट्रीज जो है, उनका बोझ हमारे पर आएगा। आपका ये है लिंक करने से ये खतरा है।
जी हाँ, बिल्कुल, हाँ, ये ये हाँ।
आखिरी सवाल आपसे मैं कहना चाहता करना चाहता था कि सरकार अगर उसकी समझ होती तो सरकार को क्या करना चाहिए था?
पहली बात तो ये है कि हम अभी जो हमारे देश में देख रहे हैं, दुनिया में देख रहे हैं, ये इस चीज़ का एक लक्षण है कि जो नियो लिबरल Capitalism, नया उदारवादी व्यवस्था, वो व्यवस्था ही ख़त्म हो रहा है। उस व्यवस्था से अब सारी दुनिया में कोई आगे नहीं बढ़ सकता। तो ये जो सिचुएशन है, ये जो माहौल है, इसमें हमें एक अपना रास्ता चुन के उसी पर बढ़ना पड़ेगा। और वो रास्ता है कि हमें अपने आप को जो हमारे देश का मार्केट है, डोमेस्टिक मार्केट है, उसको बढ़ाना पड़ेगा। उसको बढ़ाने के लिए पहली बात तो ये है कि खेती के ऊपर नज़र देना पड़ेगा, क्योंकि खेती से मार्केट का सबसे बड़ा हिस्सा खेती से ही आता है। तो किसानों का अगर क्रय शक्ति बढ़ा तो उनका डिमांड बढ़ेगा, और देश में अगर हमारे यहाँ अनाज हैं हमारे यहाँ, तो उसके लिए भी हम आसानी से आराम से डिमांड बढ़ा सकते हैं। हमारे मन में कोई भय नहीं होगा कि भाई इन्फ्लेशन हो जाएगा। तो खेती के ऊपर नज़र देना पड़ेगा और हमें इनकम डिस्ट्रीब्यूशन जो है उसको, जो वर्किंग पीपल, जो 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 मज़दूर हैं, खेत मज़दूर हैं, किसान हैं, मज़दूर हैं, इनकी तरफ हमें इनकम डिस्ट्रीब्यूशन शिफ्ट करना पड़ेगा,
तब जाके क्रय शक्ति बढ़ेगी, डिमांड भी बढ़ेगी और उस और उससे आपके उत्पादन पर असर पड़ेगा, चीज़ें बिकेगी, बाजार होगा और उसमें इन्वेस्टमेंट भी आ सकता है।
और उससे ग्रोथ होगा।
सरकार भी इन चीज़ों पे इन्वेस्ट कर सकती है जिससे भी डिमांड क्रिएट हो सकता है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हो और भी चीज़ें हो।
जी हाँ, बिल्कुल, यस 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 ये ये यस।
तो ये तरीका होना चाहिए,
लेकिन हमें देश का वो जो डोमेस्टिक मार्केट, उसके ऊपर, हाँ, उसको बढ़ाना पड़ेगा।
वो मुख्य चीज़ है। और जबकि अब की सरकार की आ, कह सकते आँख लगी हुई है कि पूंजीपति वर्ग को और भी सुविधा दे, तो दुनिया की पूंजीपति वर्ग और यहाँ के धनी लोग जो पूंजीपति हैं वो जाके हमें हमारा संकटदाता वही बनेंगे।
देखिए, तीन लाख किसानों ने आत्महत्या की, खुदकुशी की, लेकिन सरकार की नीति पर कोई असर नहीं पड़ा। लेकिन अभी बड़ा टैक्स टेररिज्म को लेकर कैसे कॉरपोरेट्स को टैक्स कम किया जाए, कॉरपोरेट्स के ऊपर, उसके ऊपर सरकार बड़ा चिंतित है।
तो टैक्स टेररिज्म तो कुछ लोगों पर टैक्स लगाना जो कि उनके खिलाफ बात कर रहे हैं, <laughs> तो टैक्स टेररिज्म पूंजीपति वर्ग के ऊपर नहीं, कुछ लोगों पे है।
अरे नहीं।
प्रभात, धन्यवाद हमारे साथ होने के लिए और आपसे इस बातचीत हम जारी रखेंगे।
आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा NewsClick.